आज के इस कार्यक्रम में हमारे बीच उपस्थित और इस कैंपेन को जिन्होंने बहुत अच्छे तरीके से कम्युनिकेट किया है, ऐसे हमारे इंडस्ट्री के सुपरस्टार अक्षय कुमार जी, मेरे साथी आशीष शेलार जी, भामला फाउंडेशन के माध्यम से जो सामाजिक कार्य लगातार करते रहे हैं ऐसे आसिफ भामला जी, डॉक्टर रमाकांत पंडा जी, अजय मेहता जी, अजिंक्य डी वाई पाटिल जी, सुनील कपूर जी, शेखर सुमन जी, मंच पर उपस्थित सभी महानुभाव और उपस्थित बहनों और भाइयों, मैं भामला फाउंडेशन का और एमसीजीएम का बहुत बहुत अभिनंदन करना चाहता हूं कि एक बड़ा ही अच्छा कैंपेन उन्होंने आज शुरू किया। और जैसा हम सभी जानते हैं कि एक साइलेंट किलर के रूप में जिस प्रकार से डायबिटीज़ और हाइपरटेंशन आज हमें अपनी चपेट में ले रहा है, एक बड़ी ही अलार्मिंग सिचुएशन है, जहां एक ओर हम लोग अलग-अलग प्रकार के युद्ध लड़ते हैं और अपने जीवन में बड़े-बड़े संघर्ष भी करते हैं और कई बार इन संघर्षों का सामना करने के लिए हम तैयार भी होते हैं, लेकिन प्रायः हमने ये देखा है कि डायबिटीज़ और हाइपरटेंशन इन दोनों बीमारियों के बारे में हम लोग एक डिनायल मोड में होते हैं। हम ये कहते हैं कि हमारे शायद हर पांचवा व्यक्ति डायबिटिक है, पर यह भी हो सकता है कि हर तीसरा व्यक्ति भी हो, क्योंकि ऐसे कई लोग हैं कि जो कभी अपना चेकअप ही नहीं करवाते और मुझे क्या हो सकता है, इस प्रकार के एक डिनायल मोड में होते हैं। और फिर एक दिन ऐसा आता है कि जब रमाकांत पांडा जी के यहाँ जाकर एडमिट होना पड़ता है और अपना हार्ट फिर सुधारना पड़ता है। तो मुझे लगता है कि अब ये सही समय है कि जब हम सारे लोग इस बात को माने कि एक साइलेंट किलर के रूप में आज ये दोनों बीमारियां हमको अपने चपेट में ले रही है और अब इसके साथ संघर्ष करने की आवश्यकता है। और मैं सचमुच अक्षय जी का बहुत-बहुत अभिनंदन करना चाहता हूं कि बहुत अच्छे तरीके से इस film के माध्यम से पांच छोटी-छोटी बातों को हमारे सामने रखा है कि जो डुएबल है, जो कोई भी कर सकता है और इससे हम लोग इसको प्रिवेंट कर सकते हैं। जैसे डॉक्टर पांडा जी ने कहा कि हम लोग बीमार होने के बाद बीमारियों के ऊपर जो पैसा खर्चा करना पड़ता है, आज अगर हमारे देश की अवस्था देखें और जिस प्रकार की बीमारियों की चपेट में हम लोग हैं, हमारे जीडीपी से ज़्यादा पैसा अगर बीमारियों के ऊपर खर्चा करना पड़े तो हमारी हालत क्या होगी। और इसलिए हमारे जैसे देश में जहां हम एक बड़ी सुदृढ़ इस प्रकार की जनसंख्या को तैयार करना चाहते हैं, वह प्रिवेंशन ये अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण है। और उसके लिए जागृति, कई बार जैसा मैंने कहा कि लोग डिनायल मोड में होते हैं, लेकिन अगर हम उनको जागरूक करें, और ख़ासकर आज देश और दुनिया में, भारत में भी जो ओबेसिटी अमंग्स चाइल्ड चिल्ड्रन, ये एक बहुत महत्वपूर्ण विषय है कि जे जो हमारे यहाँ पर एक नई पीढ़ी है, एक नई जनरेशन है, इसको जब तक हम अवेयर नहीं करेंगे, हमारी लाइफस्टाइल चेंज हो चुकी है, हमने बड़ी तेज़ी से विकास किया, भौतिक विकास बड़ी तेज़ी से किया, लेकिन जितनी तेज़ी से भौतिक विकास होता है उतनी तेज़ी से हमारे जेनेटिक्स नहीं बदलते, उतनी तेज़ी से हमारे शरीर की रचना नहीं बदलती, उतनी तेज़ी से हमारी जो आदतें बदली हुई है उसको हमारा शरीर अडेप्ट नहीं होता, और फिर ऐसा सारा शरीर बीमारियों का घर हो जाता है। ये हो सकता है कि हमारी पारंपरिक भोजन की जो पद्धतियाँ हो, उस समय के क्लाइमेट के लिए, उस समय के मेहनत के लिए, उस समय के हमारे शारीरिक सारे कार्यक्रमों के लिए बहुत पर्याप्त थी, लेकिन आज कम्युनिकेशन के माध्यम बदले हुए, काम के हमारे तरीके बदले हुए हैं, और अगर उसके साथ-साथ हम हमारी आदतों को नहीं बदलेंगे तो कहीं ना कहीं हमारी बॉडी रिएक्ट करेंगी और बॉडी वो रिएक्ट कर रही है। और इसलिए मुझे लगता है कि आज एक अवेयरनेस हम लोग लोगों के बीच फैलाए, ये बहुत ज़रूरी है। और मैं ये मानता हूँ कि अक्षय जी या राजू ईरानी जी, इनके जैसे जो लोग हैं कि जो बेस्ट कम्युनिकेटर्स हैं, आज एक बात कोई डॉक्टर कहे या हम लोग कोई एक बात कहे तो शायद जितने लोगों तक नहीं पहुंच सकती उससे ज़्यादा लोगों तक आज अक्षय जी के माध्यम से ये बात पहुंच सकती है। और मैं मानता हूं कि भामला फाउंडेशन ने बहुत अच्छा कार्य यहाँ पर किया है। मैं मानता हूं कि ये film जो है इतनी अच्छी बनी हुई है, इतना अच्छा कम्युनिकेशन है, और आ, मुझे ऐसा लगता है कि हर व्यक्ति यहाँ बैठा हुआ आ, कहीं ना कहीं अपने आप को इस film के साथ आइडेंटिफाई भी कर रहा था, क्योंकि मैंने भी ये कई बार देखा है कि जब मैं एक्सरसाइज करने का सोचता हूँ तो मैं यही सोचता हूँ कि कल से करेंगे, आज का दिन छोड़ देते हैं। और शायद यहाँ बैठे हुए 90% लोगों ने कभी ना कभी यही एक्सपीरियंस किया होगा कि कल करेंगे, आज तो छोड़ देते हैं। तो मुझे लगता है कि एक प्रकार से ये अवेयरनेस जो है कई बार तो चीज़ें हमको पता होती है लेकिन कोई याद दिलाए तो फिर हम उसको मानते हैं, नहीं तो अपने आप से झगड़ते हैं और अपने आप को हम झूठ कहते हैं और अपनी ज़िंदगी आगे बढ़ती है। तो मुझे लगता है कि आज हमारी जो नई पीढ़ी है या जो हम सारे लोग हैं, इन तक ये film पहुंचेगी तो उसके माध्यम से एक अवेयरनेस आएगा और ये छोटी-छोटी चीज़ें, मसलन हम लोग थोड़ा सा वॉक करने की कोशिश करें, जितनी चीज़ें हम लोग छोटे-छोटे अपने कामों में से जो एक शारीरिक एक्सरसाइज कर पाए उसको करने की कोशिश करें, या खाने में हम लोग किस प्रकार का खाना खाएं, ये सारी चीज़ें मैं ऐसा मानता हूँ कि हम लोग मिलकर करेंगे तो एक बड़ा ही अच्छा सुदृढ़ इस प्रकार का एक समाज हम लोग तैयार कर पाएंगे। मैं आज के इस मौके पर फिर एक बार आसिफ भामला जी का, एम सी जी एम का बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूँ। आशीष जी का मैं आभार व्यक्त करता हूँ। आशीष जी ने इस कार्यक्रम के लिए मुझे आग्रह किया और मैं, मुझे ऐसा लगता है कि बड़ा ही सार्थक इस प्रकार का एक कार्यक्रम यहाँ पर आयोजित हुआ है। और अक्षय कुमार जी, आपने अपने सारे व्यस्त शेड्यूल में से समाज के लिए समय निकाला। मैं ऐसा मानता हूँ कि आ, किसी भी व्यक्ति की महानता या किसी भी कलाकार की महानता इसमें नहीं होती कि वो आ, कितनी फिल्में हिट करता है या कितना पैसा वो कमाता है, तो इसमें होती है कि ये सारी ऊंचाइयों पर पहुंचने के बावजूद भी समाज से उसका रिश्ता क्या है, समाज के प्रति उसका उत्तरदायित्व क्या है। अगर वो उस बात को समझता है तो निश्चित रूप से मैं ऐसा मानता हूँ कि उसी को हम लोग सुपरस्टार कह सकते हैं। और इसलिए आपने ये सारा दायित्व यहाँ पर निभाया। मैं आपका बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूँ, अभिनंदन करता हूँ और अपने शब्दों को विराम देता हूँ। वैसे एक चीज़ है कि शेखर सुमन जी अगर बोलते रहेंगे तो किसी को डायबिटीज़ और हाइपरटेंशन नहीं हो सकता, इस बात की मैं गारंटी देता हूँ। धन्यवाद, thank you.
Thank you, Fadnavis ji. Bas, uh, one small error. We'd like to felicitate Mr. Sujay Jairaj Thakkar, the trustee of Narsee Monjee and Jamnabai Educational Trust. So sorry, sir, we've missed your name, Mr. Sujay Jairaj Thakkar. Uh, error from us. From.